गुड इवनिंग दोस्तों, हिंदी की स्पेशल क्लास में आज हम लेकर आए हैं आपके लिए हंड्रेड मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू मतलब मल्टीपल चॉइस के questions लाए हैं जो रिलेटेड हैं vilom shabd से। ये सारे के सारे प्रश्न परीक्षा में पूछे जा चुके हैं, उन्हीं प्रश्नों का हम कलेक्शन आपके लिए लेकर आए हैं ताकि आप एक अनुमान लगा सकें कि किस परीक्षा में किस टाइप के प्रश्न आते हैं। तो प्रश्न अगर देखा जाए तो बार बार यहीं से घुमा फिरा के पूछा जाता है। या हंड्रेड questions आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ग्राम विकास अधिकारी, युवा विकास अधिकारी के लिए और बाकी जो परीक्षाएँ हो रही हैं गवर्नमेंट एग्जाम की, जिसमें हिंदी व्याकरण से रिलेटेड प्रश्न आने वाले हैं, उसमें vilom shabd है तो vilom shabd से यहाँ से क्वेश्चन आपके आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। लगभग नाइन्टी नाइन परसेंट संभावना है कि प्रश्न यहीं से पूछे जाएंगे। और इसके पहले इसके दो पार्ट में हमने थ्योरी सेक्शन कंप्लीट किया है, जिसमें लगभग छह सौ मोस्ट इम्पोर्टेंट vilom शब्दों को हमने कवर किया है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है, उन क्लास को नहीं देखा है, तो सबसे पहले प्लेलिस्ट में जाके आप उन वीडियोस को देख लीजिए, उसके बाद ये एमसीक्यू टाइप के प्रश्न देखिए तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा, आपको आसानी से समझ में आएगा, आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक ज़रूरी सूचना बताना चाहते हैं, क्योंकि अगर यहाँ पे डेली क्लासेस चल रही हैं जैसा कि आपको मालूम है, और शोध से संबंधित विषय जैसे TGT, PGT, NET, JRF, IAS, PCS वैकल्पिक विषय के रूप में भी एक अलग से क्लास चलाई जा रही है और मोटिवेशनल वीडियोस आपको मिलते ही रहते हैं। बाकी करंट अफेयर और गवर्नमेंट एग्जाम से रिलेटेड न्यूज़ और नोटिफिकेशन के भी वीडियोस आपको प्रोवाइड होते रहते हैं। तो अगर आप इन सब का लाभ प्राप्त करना चाहते हैं, एक सही डायरेक्शन में एक सही तरीके से तैयारी करके सक्सेस हासिल करना चाहते हैं, तो आप हमसे जुड़ जाइए और हमसे जुड़ने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन के बटन पर क्लिक कर दीजिए, और ताकि जो भी आपकी परीक्षा से रिलेटेड यहाँ पे वीडियोस डाले जा रहे हैं, वीडियो अपलोड होंगे, क्लासेस स्टार्ट होंगी, तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए शुरू करते हैं आज का हम आ, जो प्रश्नोत्तर है एमसीक्यू टाइप का उसको। चलिए देखिए, पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न पूछ रहा है कि जंगम का vilom क्या होगा। तो जंगम का vilom हमने आपको पढ़ाया पिछले वीडियो में, तो जंगम का स्थावर हो जाएगा। सृष्टि का क्या हो जाएगा? सृष्टि का हमेशा प्रलय होता है। सृष्टि का एक तात्पर्य होता है निर्माण करना, तो प्रलय का क्या होता है? विनाश करना। ईप्सित, ईप्सित का क्या हो जाएगा? ईप्सित, ईप्सित का अनिश्चित हो जाएगा। साहचर्य का बात की जाए तो वैमनस्य हो जाएगा।
देखिए यहाँ पे लगभग हम हंड्रेड से भी ज़्यादा क्वेश्चन स्कोर करने का प्रयास करेंगे। विराट का क्या हो जाएगा? विराट का हमेशा क्षुद्र हो जाएगा। अस्पृश्य का क्या हो जाएगा? स्पृश्य हो जाएगा। तो इसका स्पृश्य है तो स्पृश्य मतलब जो छुआ जा सके, तो उसका क्या हो जाएगा? अस्पृश्य, जो न छुआ जा सके। अज्ञ का विलोम क्या होगा? अज्ञ का विलोम हो जाएगा विज्ञ। अज्ञ मतलब सब कुछ जाना, विज्ञ मतलब सॉरी दोस्तों इसके थोड़ा मीनिंग में हमको कंफ्यूजन है, लेकिन अज्ञ का विज्ञ ही होता है। गौरव की बात की जाए तो गौरव का यहाँ पे लाघव हो जाएगा। बहिरंग का अतरंग हो जाएगा, ये सब हम पिछले वीडियोज में पढ़ा चुके हैं। ग्रस्त का क्या हो जाएगा? ग्रस्त का मुक्त हो जाएगा। सारे के सारे शब्द देखिए वहीं से आए हैं, बहुत ही कम ऐसे प्रश्न मिलेंगे जो कि बाहर से पूछे गए हैं, नहीं तो वही जो 600 का हमने सीरीज पढ़ाया है प्रश्न वहीं से आए हैं। उत्कर्ष का क्या हो जाएगा? उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाएगा। अंतर्मुखी का बहिर्मुखी, देखिए कितने सरल सरल हैं, सब पूछे गए हैं। अतिवृष्टि का अनावृष्ट हो जाएगा। अतिवृष्ट मतलब जहाँ अधिक वर्षा हो, अनावृष्ट मतलब जहाँ सूखा पड़ जाए। संयोग का वियोग हमने बताया था कि अलंकार पढ़ाएंगे तो संयोग और वियोग श्रृंगार रस पढ़ाएंगे हम आपको। और यहाँ पे देखिए राजा का हमने तीन बताया था, राजा का रंक बताया था, प्रजा बताया था और रानी बताया था। तो यहाँ पे एक शब्द मिल रहा है रंक। आकाश का क्या हो जाएगा? पाताल हो जाएगा। और आसमान का धरती होता है, हमेशा याद रखिए, आकाश का पाताल होता है। सगुण का क्या हो जाएगा? सगुण का निर्गुण हो जाएगा। सगुण का मतलब जो ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास करता हो, और निर्गुण का मतलब हो जाएगा जो ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास न रखता हो। अब सगुन का क्या हो जाएगा? आप सगुन का हो जाएगा शकुन। तिमिर, तिमिर की बात की जाए तो तिमिर का क्या हो जाएगा? तिमिर का आलोक हो जाएगा। प्रत्यक्ष का क्या हो जाएगा? तिमिर मतलब अंधकार होता है, आलोक मतलब प्रकाश होता है। प्रत्यक्ष जो आपके सामने प्रस्तुत हो तो उसका क्या हो जाएगा? परोक्ष हो जाएगा, जो आपके सामने प्रस्तुत ना हो। चलिए देखिए और देखते हैं सामान्य का क्या हो जाएगा। सामान्य का हो जाएगा श्रेष्ठ, सामान्य का विशिष्ट हो जाएगा। उसके बाद अमर का क्या हो जाएगा? अमर का मरते हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है। देखो आर ओ ए आर ओ परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं। उपकार का अपकार होता है, आविर्भाव का तिरोभाव होता है, उक्त का क्या होता है? उक्त का अनुक्त होता है और उपयुक्त का अनुपयुक्त होता है। निर्दय का सदय हो जाएगा, उन्मीलन का निमीलन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा इसको। उन्मीलन का निमीलन, उत्कर्ष का अपकर्ष, देखिए रिपीट हुआ है ये, अभी हमने आपको बताया थोड़ी देर पहले। चिरंतन का क्या हो जाएगा? नश्वर हो जाएगा।
देखिए सारे के सारे शब्द वहीं से लिए गए हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने उन दोनों वीडियोस को नहीं देखा है जो हमारे चैनल पे पहली पिछली कक्षाओं में पढ़ा दिए गए हैं लगभग 600 प्रश्नों की सीरीज़, तो आप उन विलोम शब्दों को देख लीजिए, उसके बाद इसे देखिए ताकि आपको ये सारी चीज़ें याद हो जाएं और आपको पढ़ने में आपकी रुचि जो है बनी रहे और आपको कोई भी समस्या ना हो। अनुग्रह का क्या हो जाएगा? अनुग्रह का हो जाएगा विग्रह। अनभिज्ञ का क्या हो जाएगा? अभिज्ञ। चलिए और प्रश्नों को देखते हैं। सौम्य का देखिए, सौम्य का क्या हो जाएगा? उग्र हो जाएगा। ह्रास का क्या हो जाएगा? वृद्धि हो जाएगा। ह्रास मतलब क्या होता है? हानि होता है। न्यून का क्या होता है? कम तो अधिक हो जाएगा। पुष्ट का क्या होता है? क्षीण हो जाएगा। पुष्ट का क्या हो जाएगा? क्षीण हो जाएगा। गुण की बात की जाए तो गुण का हमेशा दोष होता है। इप्सित, इप्सित का क्या हो जाएगा? यहाँ पे हो जाएगा आपका अनिप्सित। स्वजाति का क्या हो जाएगा? स्वजाति का हो जाएगा विजाति। उन्मूलन का रोपण बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछा जाता है बार बार। अमित का क्या हो जाएगा? अमित का परमित हो जाएगा। श्री गणेश का इतिश्री होता है। श्री गणेश का मतलब प्रारंभ करना, शुभारंभ करना, और इतिश्री का मतलब होता है समापन। धनी का क्या हो जाएगा? निर्धन हो जाएगा। मित्रों हम यहाँ पे इसे डिस्क्राइब नहीं करेंगे क्योंकि हमने पिछले पार्ट में एक एक वर्ड को जहाँ पे ज़रूरत है उससे हमने डिस्क्राइब करके उसका अर्थ बताते हुए तब जाके आपको विलोम शब्द पढ़ाया है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पहले उन वीडियोज़ को देख लीजिए, वहाँ पे इसकी मीनिंग बताई गई है और यहाँ पे आप मीनिंग भी निकाल से निकाल कर अगर आपको उसका अर्थ मालूम है तो आप उसका विलोम शब्द निकाल सकते हैं। तो उन्मीलन का देखिए क्या हो जाएगा, निमीलन या तीसरी बार रिपीट हुआ है। अधिकृत का अनाधिकृत अनधिकृत हो जाएगा। देखिए अधिकृत का अनाधिकृत दिया है तो अधिकृत और अनाधिकृत में बड़ा ही कम वो अंतर है, तो अनधिकृत होगा, इसको याद रखिएगा, हो सके तो लिख लीजिएगा, बहुत ही सस्पेंस वाला यह विलोम शब्द है। अनधिकृत का क्या हो जाएगा? अधिकृत का अनधिकृत हो जाएगा। अनुलोम का क्या हो जाएगा? अनुलोम का हो जाएगा प्रतिलोम। आपने विवाह के प्रकार में दो प्रकार पढ़े होंगे, अनुलोम प्रतिलोम, तो उसी से समझ लीजिए परिश्रम का क्या हो जाएगा? विश्रांत, परिश्रम का विश्राम हो जाएगा। संयोग का वियोग हो जाएगा। नीचे कौन सा एक, तो देखिए अनुग्रह का आग्रह हो जाएगा, यही गलत है। जड़ का चेतन होता है, अनंत का शांत होता है, आकृष्ट का विकृष्ट होता है, पहला इसमें गलत है। रिजु का क्या हो जाएगा? वक्र हो जाएगा। सारे के सारे शब्द वहीं से उठाए गए हैं, बहुत ही कम शब्द हैं जो कि बाहर से आ गए हैं। आकलन का क्या हो जाएगा? विकलन हो जाएगा।
अब युग्मों की बात करें तो कौन सा युग्म गलत है? तो आहार का विहार हो जाएगा, ये गलत है यहाँ पे। आहार का निराहार हो जाएगा और व्यास समास तो सही ही है, अक्षर अक्षर सही भी है, स्वल्पायु चिरायु वो ये भी सही है। चलिए, ऐसे प्रश्नों में आपके तीन समास तो ऐसे भी कंफर्म हो रहे हैं, ये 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 बचा ये कि ये भी ये भी हमने कंफर्म करा दिए, तो चार शब्दों के vilom shabd आपको एक ही प्रश्न में मिल गए। चलिए और यहाँ पे देखते हैं कौन सा त्रुटिपूर्ण है, तो यहाँ पे आमि, आमिष का क्या हो जाएगा? निरामिष हो जाएगा, ये गलत है। आधेय का आधेय हो जाएगा, विपत्ति का संपत्ति हो जाएगा, विनत का उद्धत हो जाएगा, ये विनत का उद्धत इंपॉर्टेंट है। अथ का क्या हो जाएगा? अथ का हमेशा इति होता है। अभिज्ञ का क्या हो जाएगा? अभिज्ञ का हो जाएगा अज्ञ। कृतज्ञ का कृतघ्न होता है। संकीर्ण का क्या हो जाएगा? संकीर्ण का विस्तीर्ण हो जाएगा, क्या हो जाएगा? विस्तीर्ण। अनुरक्ति का विरक्ति हो जाएगा। सापेक्ष का क्या हो जाएगा? निरपेक्ष हो जाएगा। विग्रह का संधि हो जाएगा। देखिए इसमें शब्द को ढूंढना है, उपेक्षा, अपेक्षा का उपेक्षा, अग्रज का अनुज हो जाएगा, उन्नत का अवगत, यही गलत है, अवगत नहीं होना चाहिए, उन्नत का अवनत होना चाहिए, आदान का प्रदान ये भी सही है। यथार्थ का देखिए, यथार्थ का क्या हो जाएगा? आदर्श हो जाएगा। साधु का क्या हो जाएगा? vilom shabd साधु का आपका हो जाएगा यहाँ पे असाधु। मौन का क्या हो जाएगा? मौन का हो जाएगा मूकता, सॉरी यहाँ पे गलत दिया है, मौन का आपका हो जाएगा मुखरता या वाचाल हो जाएगा मौन का। मौन मतलब जो चुप रहता हो, वाचाल मतलब जो ज़्यादा बोलता हो। देखिए और प्रश्नों को यहाँ पे देखते हैं। निर्दय का क्या हो जाएगा? निर्दय का हमेशा सदैव हो जाएगा। तिमिर का क्या हो जाएगा? तिमिर का आलोक होता है। तीक्ष्ण का क्या हो जाएगा? मंद होता है। कृत्रिम का क्या होता है? प्राकृतिक होता है। उदात्त का क्या होता है? उदात्त का अनुदात्त होता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए उदार का क्या हो जाएगा? उदार का अनुदार हो जाएगा। शुक्ल का विलोम कौन सा होगा? तो शुक्ल पक्ष कृष्ण पक्ष आपने सुना होगा, तो ये दो पक्ष होते हैं किसी भी महीने में। पंद्रह दिन का शुक्ल पक्ष होता है, पंद्रह दिन का कृष्ण पक्ष होता है। प्रस्थान का आगमन हो जाएगा। चलिए गलत शब्द युग्म देखते हैं यहाँ पे, तो प्रवेश का क्या हो जाएगा? निकास हो जाएगा, ये गलत है। मुख का वाचाल हो जाएगा। भूत का भविष्य, पुरस्कार का तिरस्कार, तो इसमें ये वाला जो है गलत है, ये राइट आंसर हो जाएगा। उन्मूलन का क्या हो जाएगा? रोपण हो जाएगा। देखिए प्रश्न रिपीट हुए हैं, इसीलिए हम कहते हैं कि परीक्षा में आए हुए प्रश्नों को आप एक बार ज़रूर पढ़ के जाइए। अगर आप उतना भी पढ़ के जाते हैं तो भी आप सत्तर परसेंट पैंसठ परसेंट आप प्रश्न सॉल्व कर लेंगे, सिर्फ पुराने प्रश्न पत्रों को पढ़कर ही।
लेकिन कंडीशन है वो प्रश्न आपको याद होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप पढ़ के चले जाएं और आपको कोई प्रश्न याद ही ना हो और आप कहें कि हम तो पढ़ के गए थे लेकिन हम कर नहीं पाए, तो ये आपकी समस्या है, आपने उसे अच्छे से समझने का प्रयास नहीं किया था। चलिए देखिए और भी प्रश्नों को यहाँ पे देखते हैं। तो ग्रस्त का पूछा है विलोम शब्द विपरीतार्थक, तो विपरीत विपरीत शब्द का भी विलोम ही अर्थ होता है। तो ग्रस्त का मुक्त हो जाएगा, मूक का वाचाल हो जाएगा। एक जगह यह क्वेश्चन गलत दिया था, उसे हमने बताया सही क्या होगा। देखिए शब्द नहीं, आयात का निर्यात होता है सही है, पाप पुण्य भी सही है, बद्ध का मुक्त, नूतन का क्या हो जाएगा, प्राचीन हो जाएगा, ये गलत है। गौरव का लाघव हो जाएगा। अनभिज्ञ का क्या हो जाएगा, अभिज्ञ हो जाएगा, बी सही है। देखिए अनभिज्ञ वाले में, अभिज्ञ वाले में, अज्ञ विज्ञ, तो ये कुछ ऐसे शब्द हैं, आप इनका एक अलग से लिख लीजिए कहीं पे अज्ञ का, भिज्ञ का और अनभिज्ञ का, तो ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। गमन का क्या हो जाएगा, गमन का हो जाएगा आपका आगमन। निर्भीक का क्या हो जाएगा, निर्भीक का साहसी हो जाएगा, निर्भीक का कायर हो जाएगा, सॉरी। तो निर्भीक मतलब जिसके अंदर भय ना हो, तो उसका क्या हो जाएगा, कायर हो जाएगा। देखिए श्री गणेश फिर पूछा है तुसी रिपीट हुआ है। निंदा का आपका हो जाएगा स्तुति, आराधना करना ही। मधुर का क्या हो जाएगा, कटु हो जाएगा। अनुरक्त का क्या हो जाएगा, विरक्त हो जाएगा। देखिए यहाँ पे विरक्त भी दिया है, तो लोग इसी में सस्पेंस खा जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि विरक्ति होगा कि विरक्त होगा, क्योंकि अनुरक्ति तो दिया नहीं है, अनुरक्त दिया है, तो उसका क्या हो जाएगा, विरक्त हो जाएगा। डी आंसर इसका सही हो जाएगा। चलिए देखिए और प्रश्नों को देखें। अर्जन का क्या हो जाएगा, अर्जन का हमेशा हो जाएगा व्ययन। अर्जन मतलब इकट्ठा करना, व्ययन मतलब उसको खर्च करना। कथित का क्या हो जाएगा, कथित का हो जाएगा अकथित। प्रच्छन्न का क्या हो जाएगा, प्रच्छन्न का हो जाएगा प्रतिपन्न हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा याद करना पड़ेगा इसको आपको। यहाँ पे देखिए अगला क्या है, विलोम शब्द नहीं है, किसका, प्रभावी का, अप्रभावी, निष्प्रभावी, प्रभाव शून्य, तो ये अप्रयुक्त जो है ये गलत है, इस यही इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। पाश्चात्य देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछा जाता है बार बार। पाश्चात्य का हो जाएगा आपका पौ पौस्तय हो जाएगा। अनुग्रह का क्या हो जाएगा, विग्रह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखिए क्या कहता है, अश्लील शब्द का क्या हो जाएगा, श्लील हो जाएगा। आवेशित का क्या हो जाएगा, अनावेशित हो जाएगा।
आचार का क्या हो जाएगा? आचार का विचार हो जाएगा। आचार का क्या? अनाचार हो जाएगा, सॉरी। स्वाधीन का क्या हो जाएगा? पराधीन हो जाएगा। चलिए और विलोम शब्दों को देखते हैं जो एमसीक्यू टाइप के प्रश्न हैं। विपरीत अर्थ का बोध कराने वाले शब्द। देखिए ये एक डेफिनेशन दी गई है, एक पहचान दी गई है विलोम शब्दों की। जब आप कोई भी चैप्टर स्टार्ट करते हैं तो विपरीत शब्दों का का बोध कराने वाले, विपरीत अर्थ का बोध कराने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। उन्मूलन का रोपण देखिए चौथी बार या तीसरी बार रिपीट हुआ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यूपी टेट में पूछा गया है। निषिद्ध का क्या हो जाएगा? विहित हो जाएगा। नैसर्गिक का बात की जाए तो नैसर्गिक हो जाएगा कृत्रिम। नैसर्गिक आपका हो जाएगा कृत्रिम ही हो जाएगा। नैसर्गिक मतलब जो कि आपको प्राकृतिक रूप से हो, बचपन से हो, जिससे बनाया ना गया हो, क्रिएट ना किया गया हो, तो उसी को नैसर्गिक बोलते हैं। प्राकृतिक और नैसर्गिक लगभग एक ही शब्द हैं, थोड़ा सा अंतर है इसमें। और कृत्रिम जो खुद से मनुष्य ने बनाया है। देखिए युग्मों की बात की जा रही है, कौन सा युग्म आपका गलत नहीं। प्रसारण का संकुचन बिल्कुल सही है, ओजस्वी का निस्तेज ये भी सही है, भिज्ञ का सभिज्ञ ये भी गलत, ये गलत है दोस्तों। भिज्ञ का अनभिज्ञ हो जाएगा, देहाती का शहरी ये भी सही, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, निन्यानवे का राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए हंड्रेड नंबर प्रश्न की बात करते हैं। तो जो सबसे पहला प्रश्न था जंघम, यही हंड्रेड पे भी आया है, सोचिए एक का सौ, सौ का एक हो गया है, स्थावर का जंघम हो जाएगा। देखिए फिर श्री गणेश आया है, तीसरी चौथी बार ये भी आ गया है। देखिए सौ प्रश्नों की सीरीज में ही प्रश्न कितनी बार रिपीट हुए हैं, अनुमान आप लगा सकते हैं। तो आप इसकी, इसके महत्व को भी समझ गए होंगे कि परीक्षा में कितनी बार प्रश्न रिपीट होते होंगे। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है किसी भी एग्जाम में बैठने से पहले पिछले वर्षों के कम से कम दस पंद्रह वर्षों तक के प्रश्न पत्रों को आप पढ़ लीजिए, सारे के सारे प्रश्नों को याद कर लीजिए। लेकिन हाँ, इतना मत सोचिए कि आप इसी से सिलेक्शन ले लेंगे, ऐसा नहीं है। आप बहुत ही कम चांस होगा कि आपको सिलेक्शन मिल जाए, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, अच्छी तरीके से रेगुलर आपको स्टडी करनी पड़ेगी, तभी सिलेक्शन मिलेगा। लेकिन यह बहुत बड़ी भूमिका निभाता है सिलेक्शन में, तो आप इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखिए। श्री गणेश का इतिश्री हो जाएगा। आहूत की बात की जाए तो आहूत का विलोम अनाहुत हो जाएगा। उसी तरह अथ का इति यह भी रिपीट हुआ है, देखिए इसको यह भी एक दो बार तीन बार रिपीट हो चुका है इसी सौ प्रश्नों की सीरीज में। वादी का प्रतिवादी होता है।
सौ से ज़्यादा हम प्रश्नों को कवर करने का प्रयास कर रहे हैं ताकि सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए अवर का क्या हो जाएगा, अवर का प्रवर हो जाएगा, जटिल का सरल होता है, विलोम देखिए युग्म की बात पूछ रहा है तो अशुद्ध युग्म, आयात का निर्यात सही है, प्रत्यक्ष का परोक्ष ये भी सही है, दृश्य का अदृश्य ये भी सही है, आमिष का निरामिष होता है। देखिए ये भी प्रश्न रिपीट होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ऐसे भी प्रश्न रिपीट होते हैं। निरामिष का क्या हो जाएगा, सामिष हो जाएगा। चलिए 114 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। युग्मों की बात की जा रही है तो इसमें आपके लगभग चार vilom shabd कवर हो जाएंगे। नैसर्गिक का कृत्रिम बिल्कुल सही है, आरोह अवरोह का आरोह ये भी सही है, तामसिक का सात्विक ये भी सही है, समास का क्या हो जाएगा, व्यास या विग्रह हो जाएगा। समास का क्या हो जाएगा, व्यास या विग्रह हो जाएगा। तो न्यून नहीं हो, अधिक का जो होता है न्यून किसका विलोम होता है, अधिक का, लेकिन यहाँ पे समास का न्यून दे दिया है तो इसका व्यास या विग्रह होगा, तो यही यहाँ पे सही हो जाएगा, यही युग्म गलत है इनमें से। देखिए फिर युग्मों की बात कर रहा है, कौन सा युग्म गलत है, तो अनुलोम का यहाँ पे देखिए अनुलोम का विलोम हो जाएगा, अनिवार्य का वैकल्पिक हो जाएगा, अमावस्या का यही गलत है, अमावस्या का पूर्णिमा हो जाएगा, अनु अधुनातन का प्राचीनतम हो जाएगा। तो अमावस्या का क्या होता है, पूर्णिमा होता है। चलिए गलत युग्म को देखिए, कौन सा युग्म गलत है, तो मूक का वाचाल बिल्कुल सही है, ऐश्वर्य का अनैश्वर्य ये भी सही है, छली का बहिरंग ये गलत है, अतरंग का बहिरंग होता है, अभिज्ञ का अनभिज्ञ ये सही है, यही तीसरा इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि युग्मों में यही छली का बहिरंग गलत है क्योंकि अतरंग का बहिरंग होता है। 117 नंबर प्रश्न देखिए क्या कहता है, इसमें भी युग्म को तलाशना है, कीर्ति का अपकीर्ति हो जाएगा, संश्लेषण का विश्लेषण हो जाएगा। क्या है, कौन सा युग्म गलत है। अगला देखिए, जागृत का सुसुप्त, निष्काम का सकाम सही है, करुण का निष्ठुर ये भी सही है, राग का क्या हो जाएगा, द्वेष हो जाएगा, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि यही युग्म जो है गलत है। इसमें भी देखिए असीम का ससीम, विवेकी का विवेकी, दुखी का, देखिए दुखी का ये गलत है आपका प्रस्थान का आगमन, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा क्योंकि दुखी का क्या हो जाता है, खुशी हो जाता है। अक्षर का क्षर, कुसुम का वज्र, रथी का मंडन, मानव का नृशंसता, यही आपका रथी का क्या हो जाएगा, ये गलत है।
उन्मुख का देखिए, उन्मुख का विमुख हो जाएगा। धृष्ट का क्या हो जाएगा? धृष्ट का विनीत हो जाएगा। धृष्ट का देखिए यहाँ पे गलत दिया है, धृष्ट का क्या हो जाएगा? विनीत हो जाएगा। चुस्त का क्या हो जाएगा? ढीला हो जाएगा। चुस्त का देखिए यहाँ पे ऑप्शन गलत दिए हैं, किताब है गलत छप जाती है, लेकिन आप तो इंटेलिजेंट हैं। चुस्त का क्या हो जाएगा? ढीला हो जाएगा। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। उद्देश्य सिर्फ एक ही है, आप लोगों की मदद करना। जिन बच्चों के पास पुस्तकें उतनी अवेलेबल नहीं हो पाती, पैसा उतना नहीं है, तो बस मेरा प्रयास यही रहता है कि जो सामग्री मेरे पास है उसे मैं आपको वीडियो के माध्यम से, पीडीएफ के माध्यम से आपको प्रोवाइड करने का प्रयास करूं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाइए, इसका लाभ प्राप्त कीजिए और अपना सहयोग दीजिए। धन्यवाद।